हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है आप सबके लिए, क्योंकि आज का जो प्लॉट साइज़ है तेरह बाई तीस है और ये वन साइड ओपन है और तीन साइड से जो है अदर प्रॉपर्टी है। ठीक है, इस वीडियो में हम जो कवर करने वाले हैं GROUND FLOOR और FIRST FLOOR। इसमें हम जो दिखाने वाले हैं आपको 2D और 3D FLOOR PLAN दिखाने वाले हैं। 2D में आपको साइजेस मिल जाते हैं और 3D में आपको जो है फिनिशेज वगैरह मिल जाते हैं, प्लस इंटीरियर के कुछ आइडियाज़ मिल जाते हैं, प्लस कैसे कैसे प्लानिंग हुई है, वॉल कैसे कैसे एक्सटेंड हुई है, वो सब चीज़ आपको इसमें पता चलता है। इसलिए वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें, क्योंकि हम इस वीडियो में जो है बहुत सारी डिटेल बताने वाले हैं। दोस्तों ये हमारा 3D PLAN है, चलिए एक बार देखते हैं इसे। एंट्री जो है हमें मिनिमम 8 फीट का तो रखना ही पड़ेगा। उसके बाद जैसे जैसे आपका जो फिनिशेस और इंटीरियर्स हैं आप इसमें एक बार देख लीजिए। हमने जो है लो हाइट वॉल करके दिखाया हुआ है, जिससे कि आपको पूरा व्यू मिल सके। वैसे मैं बता दूं कि दरवाजे की हाइट जो है नॉर्मली जो है हम 7 फीट लेते हैं और 7 फीट ही है। विंडो की जो है लिंटल और सिल, सिल जो है आपका 3 फीट है और लिंटल जो है 7 फीट है। इससे आपको अंदाज़ा मिल जाएगा कि वॉल की हाइट क्या हो सकती है। ये आपको एक बाथरूम है। आ, ये आपका यहाँ पे क्या है कि पार्किंग के बाद जो है हमें मिली है इतनी सी स्पेस जिसमें हमने एक रूम सेट बनाया हुआ है। यहाँ पे किचन है, ये बेडरूम है आपका, और यहाँ पे टॉयलेट बाथ है। यहाँ पे गाड़ी के लिए जो है छोटी सी स्पेस मिली है हमें, छोटी गाड़ी के लिए। तो यहाँ पे क्लियर साइज जो है 12 फुट लेंथ है। अगर इससे ज़्यादा छोड़ दे, 6 इंच और फालतू छोड़ दे तो वो और भी बेटर होगा। और नहीं तो क्या होगा कि जैसे ये गेट हमने जो दिखाया हुआ है, इसमें क्या होगा कि आप बाहर करके थोड़ा सा लगा सकते हैं। चलिए थोड़ा सा इंटीरियर देखिए। किचन, किचन का कुकटॉप और सिंक कहाँ पे रहेगा ये मैं आपको 2D PLAN में बताऊंगा। यहाँ पे हमने सिर्फ एक शीट लगाया हुआ है, ठीक है। इसके बाद मैं आपको इसकी पिक्चर दिखाऊंगा। ये आपकी जो है ये शाफ्ट है जिससे इस टॉयलेट की वेंटिलेशन होगी और इस बेडरूम की वेंटिलेशन होगी। बेडरूम में जो ये जो वेंटिलेशन की विंडो है इसको आप जितना लंबा रखना चाहें रख सकते हैं, या फिर आप एक पूरा डोर रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं, जिससे कि कल को मेंटेनेंस के लिए सही रहे। ये आपका बेडरूम का व्यू है, आप देख लीजिए। वन साइड जो है आपका बेडरूम है, हमने दो साइड पे वॉलपेपर लिए हुए हैं, प्लस इधर आपकी अलमारी मिल जाती है। यहाँ पे आप ड्रेसिंग का अरेंजमेंट कर सकते हैं।
और सीढ़ी जो है आपकी सत्रह या अठारह स्टेप पे चढ़ेगी। आप एक बार देख लीजिए सीढ़ी का भी कुछ ऐसा चढ़ रही है आपकी स्टेयर्स वन टू थ्री इस तरीके से। और वैसे ही यहाँ पे हमने डबल दिया हुआ है, यहाँ पे ट्रिपल नहीं चलेगा। ये था हमारा थ्री व्यू। अब हम इसके पिक्चर्स आपको दिखा देते हैं। पिक्चर आप लोगों ने देख लिया। अब हम बात करते हैं 2D plan की। ये हमारी एंट्री है। एंट्री से हम जो है एंटर करते हैं, चाहे कार एंट्री करती है तो उसके लिए हमने जो है स्पेस छोड़ा हुआ है टोटल 12 फुट 6 इंच। हमने थ्री में जो डिस्कस किया था 12 फुट किया था, लेकिन ये जो है 12 फुट 6 इंच है। हमें छोड़ना पड़ेगा टोटल 13 फुट, क्योंकि अप्रॉक्स जो है 12 फुट के आसपास की कार आती है, छोटी कार, तो उसके लिए जगह चाहिए। और नहीं तो क्या होगा कि यहाँ पे जो है एक आगे एक्सटेंशन करके गेट लगाते हैं एक फुट, वो वाला गेट हम यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको इतना ही स्पेस रखना पड़ेगा। 12 फुट 6 इंच आपकी जो है ये लेंथ है और 8 फुट 6 इंच आपका यहाँ से लेके यहाँ तक है। यहीं पे जो है हमारी ये स्टेयर्स है जो यहाँ से चढ़ रही है, यहाँ से चढ़ के ऊपर आ रही है। ये स्टेयरकेस की डिटेल जो है मैं आपको वहाँ पे FIRST FLOOR में समझाऊंगा, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब यहाँ से हम एंट्री करते हैं। ये हमारा जो है इस फ्लैट का, अब मान लीजिए फ्लोर सिस्टम है तो ये फ्लैट हो गया आपका एक छोटा सा वन बी एच के का सेट। यहाँ से हम एंट्री करते हैं। एंट्री करते ही हमारा जो है लॉबी मान लीजिए, किचन मान लीजिए, दोनों सेम है। ये पूरे का साइज़ जो है आपका आठ, आठ फुट पाँच इंच जो है यहाँ से लेके यहाँ तक है। एक इंच का कहीं पे वेरिएशन आ रहा है, यहाँ पे आठ फुट छः इंच है और यहाँ पे आठ फुट पाँच इंच। ठीक है, एक इंच का कहीं पे वेरिएशन है या फिर मैंने गलत लिख दिया हो। अब ये छः फुट सात इंच जो है आपकी ये लेंथ होगी। आप इसी में कम ज़्यादा कर सकते हैं, छः इंच, जैसे ये सात इंच है तो इसको आप मूव कर सकते हैं सात इंच, तो आपका क्लियर छः फुट बाई आठ फुट छः इंच का आपको मिल जाता है किचन और लॉबी। ठीक है, कुकटॉप आप यहाँ पे रख लीजिए, सिंक आप यहाँ पे रख लीजिए।
और यहीं पे आपका टॉयलेट है। अगर आप चाहते हैं कि टॉयलेट हम बाहर से दे दें तो यहाँ से पॉसिबल है, ठीक है, यहाँ से आप एंट्री कर सकते हैं टॉयलेट की, और बाथरूम आपका यहीं से रहेगा। अगर कंबाइंड करना चाहते हैं तो वो अलग चीज़ है कि फिर आपको बाहर निकलना पड़ेगा नहाने के लिए भी, इसलिए अब एज इट इज़ आप रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है हमने बेडरूम का जो साइज़ रखा है बारह फुट तीन इंच यहाँ से लेके इस वॉल तक है, इस वॉल से लेके इस वॉल तक, ठीक है। और नौ फुट जो है आपकी लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये इसमें बेड का साइज़ आपको दिख रहा है छः फुट बाय छः फुट छः इंच। यहाँ पे आपकी एक एलसीडी आ जाएगी और यहाँ पे आपकी ये अलमारी होगी, काफ़ी बड़ी अलमारी है। और दूसरी बात हम बात करते हैं शाफ्ट की। शाफ्ट का जो साइज़ है तीन फुट छः इंच ऐसे है और दो फुट छः इंच ऐसे। दोस्तों ये हमारा FIRST FLOOR का थ्री डी प्लान है। चलिए इसका भी एक बार ओवरव्यू देख लीजिए। फ्रंट कुछ इस तरीके का बनेगा अगर आप बनाना चाहें तो, जैसा हमने टू डी में आपको बताने वाले हैं। यहाँ पे छोटी सी बालकनी होगी, यहाँ पे एक विंडो होगा स्टेयर्स के लिए, और किचन के लिए यहाँ पे विंडो है। यहाँ पे जो है आपको ढाई फुट का डोर मिल जाता है बालकनी पे एंट्रेंस के लिए। और ये किचन जो है आपको काफ़ी अच्छी सी साइज़ मिल जाती है, जो मैं आपको 2D प्लान में बताने वाला हूँ। और सीढ़ी एज इट इज़ वही रहेगी जो ग्राउंड पे है, इसकी डिटेल मैं आपको 2D में बताने वाला हूँ। किचन की एंट्रेंस जो है तीन फुट की होगी। और जैसे ही हम एंट्री करते हैं ना, एंट्री डोर हमारा यहाँ पे है, ये है हमारा एंट्री डोर। एंट्री करते ही हमारा सामने मंदिर होगा, मंदिर। उसके बाद हमारा एक ड्राइंग रूम मिल जाता है, छोटा सा स्पेस। अब इसको ड्राइंग रूम यूज़ कीजिए या फिर डाइनिंग रूम यूज़ कीजिए, वो आपके ऊपर है। हमने इसके दोनों वॉल पे जो है वॉलपेपर यूज़ किए हैं, प्लस इसका जो एलसीडी यूनिट है हमने यहाँ पे दिया हुआ है। ये हमको अप्रॉक्स पाँच फुट का जो है ये वॉल मिल जाता है। उसके बाद जो है टॉयलेट और बाथरूम का जो है आपने GROUND FLOOR पे देख ही लिया होगा, सेम वही साइज़ है, प्लस बेडरूम का भी वही साइज़ है, बस हमने इसमें क्या किया है कि वॉलपेपर चेंज कर दिया है। ये हमारा एलसीडी यूनिट हो गया, प्लस दो साइड में आपके वॉलपेपर्स हैं, और ये आपकी शाफ्ट हो गई। शाफ्ट की डिटेल मैंने GROUND FLOOR पे जैसे बताई थी वैसा भी आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आप डोर नहीं रखिएगा, यहाँ पे आपकी विंडो ही होगी। चलिए अब बात करते हैं, हम थोड़ी इसकी पिक्चर्स दिखा देते हैं आपको। चलिए मैं आपको इसकी पिक्चर दिखा देता हूँ।
आप लोगों ने FIRST FLOOR की पिक्चर देख ली। अब हम बात करते हैं 2D PLAN की। हम सीढ़ी से जो है ऊपर चढ़ के आते हैं यहाँ पे। ये हमारी FIRST FLOOR की लैंडिंग है। यहीं से हम सेकंड फ्लोर के लिए अप जाते हैं और GROUND FLOOR के लिए डाउन जाते हैं। तो ये टोटल नंबर्स ऑफ स्टेप्स आप काउंट कर लीजिए। आपको जितना हाइट रखना है आप रख सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा स्टेप नहीं होना चाहिए, एक और बढ़ा सकते हैं क्योंकि लैंडिंग भी ज़रूरी है। नहीं तो अगर लैंडिंग छोटी हुई तो कल को गिरने के चांस ज़्यादा हो सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आप एंट्री करते हैं। एंट्री करते ही सामने जो है आपका मंदिर मिल जाता है आपको। मंदिर अगर रखना है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, इसको हटा दीजिए। ओके, उसके बाद हम किचन में एंट्री करेंगे। किचन आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा साइज़ मिल जाता है। पाँच फुट दस इंच जो है विड्थ है और नौ फुट दस इंच जो है लेंथ है। ठीक है, यही किचन से हमने बालकनी की एंट्री रखी हुई है। बालकनी हमें एक छोटा सा मिल जाता है। यहाँ पे जो है विंडो के लिए, यहाँ पे एक स्टेयर्स के लिए एक विंडो ज़रूरी है जो मैं दिखाना भूल गया यहाँ पे। उसके बाद हम बात करेंगे ड्राइंग रूम की। अब ड्राइंग रूम है यहाँ पे, अब हम क्या रख सकते हैं, ड्राइंग रूम रख सकते हैं या फिर एक डाइनिंग रूम रख सकते हैं। ठीक है, अब दोनों में से कोई एक ही हो सकता है। ठीक है, जिसका साइज़ है आठ फुट छः इंच जो है यहाँ से यहाँ तक है और नौ फुट जो है लेंथ है। बाथरूम का साइज़ आप देख लीजिए और टॉयलेट का भी साइज़। टॉयलेट यहाँ पे होगा, सीट जो है कमोड यहाँ पे लगेगी आपकी, और ये आपका बाथरूम होगा, बाथ नहाने वाला। आप अगर सीट इसको रखते हैं तो फिर एंट्रेंस आपको इधर से देनी पड़ेगी, मतलब ये टोटल आपका रिवर्स हो जाएगा अगर एक दूसरे से चेंज करते हैं तो। बेडरूम का साइज़ वही है जो नीचे था, शाफ्ट का भी साइज़ वही है जो नीचे था। ठीक है, विंडो की जो लिंटल और सिल जो होती है वो मैं बता देता हूँ। स्टैंडर्ड हाइट जो होती है विंडो की, हाइट कहाँ से शुरू होती है, तीन फुट से शुरू होती है और सात फुट पे ख़त्म हो जाती है। अगर उससे आप ऊपर बढ़ाना चाहते हो तो आठ फुट होती है। दरवाजे का भी साइज़ जो है जिसका लिंटल होता है आठ फुट, सात फुट, नौ फुट, ठीक है। आपको जितना हाइट मिले उतना रख सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं हम कॉलम की। कॉलम अगर आपको तीन चार फ्लोर बनाने हैं तो उस हिसाब से चाहे एक फ्लोर बनाना है चाहे तीन चार फ्लोर बनाना है, ये जो कॉलम की पोजीशनिंग है ये आपकी, आप एक बार देख लीजिए ओवरव्यू। ये आठ कॉलम है टोटल, और इस, इसका जो साइज़ होगा आपका नौ बाई बारह होगा। कॉलम के साइज़ जो है नौ बाई बारह होंगे, जिसमें लटक बीम भी होगी ऐसे ऐसे और इस तरीके से क्रॉस करती हुई, वो होगी आपकी नौ इंच की लटक होगी। ओके, लोग जो है बारह एम एम प्लस सोलह एम एम दो तरीके से ये डालते हैं। अगर आप सोलह एम एम प्रेफर करें तो ज़्यादा अच्छा है, बाकी आप सबकी मर्जी है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब शेयर भी करें, जिससे किसी की हेल्प हो सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।